जानते हो ना मुझे, मैं बड़ी अच्छी अच्छी recipes लेके आती हूँ। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हैप्पी Valentines day. आज है जी वैलेंटाइन का प्लेटर रेसिपी में, तो चलें जी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। अच्छा, ये ना रेसिपी में तीन चार चीज़ें हैं तो घबराना नहीं है और एंड तक देखना, ओके। ज़रूरी नहीं है प्लेटर आप वैलेंटाइन पे बनाएं, आप बर्थडे पे भी बना सकते हैं वैसे भी। अच्छा जी, सबसे पहले Oreo truffles हैं। Oreo truffles के इंग्रेडिएंट्स आपको स्क्रीन पे नज़र आ गए हैं। बनाने का तरीका ये है, सबसे पहले आपने ओरियो को चॉप कर लेना है और उसके बाद जब ये इसका पाउडर रेडी हो जाएगा उसमें आपने Butter ऐड करना है थ्री tbsp, ठीक है। यहाँ पे मैंने तकरीबन ऐड किया था तो ये पाउडर ज़्यादा था। उसके बाद आपने ये सारा Butter ऐड कर देना है और उसके बाद इनकी बॉल्स बना लेनी है, ठीक है। अच्छा, जब ये गरम गरम होगा तो इसकी बॉल्स नहीं बनेंगी, आपने इसको तकरीबन फाइव मिनट रेस्ट दे के ना इसकी बॉल्स स्टार्ट करनी है, ठीक है। और जैसे ही इसकी बॉल्स रेडी होना स्टार्ट हो जाएंगी तो फिर आपने मतलब जितनी चाहें आप बॉल्स बना सकते हैं। व्यूअर्स, ये बच्चों को बहुत पसंद होते हैं और ये बनते भी बहुत टेस्टी हैं। थोड़ा सा टाइम टेकिंग होता है लेकिन इतने कोई ख़ास इंग्रेडिएंट्स नहीं यूज़ होते, बस ना माओ की महारत चाहिए इसमें। अपने बच्चों को घर पे ही ये चॉकलेट, ट्रफल्स और कैंडीज़ वगैरह बना के खिलाया करें तो बच्चे आपके दीवाने हो जाएंगे। व्यूअर्स, यहाँ पे मेरी सारी ट्रफल्स रेडी हो गई हैं। तो ये जो White chocolate है इसमें मैं इसको डिप कर रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे White chocolate जो थी वो थोड़ी सी गर्म थी तो इस वजह से ना ये मेल्ट हो रहा था, Butter तो था इसके अंदर। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, हाफ़ चॉकलेट जो है वो हाफ़ truffles मैंने वाइट बना ली और हाफ़ जो है वो मैंने Black chocolate में डिप कर ली। ये आपके सामने, और अब इस पर मैं स्प्रिंकल करूँगी। यहाँ पे ना मुझे White chocolate कम लग रही थी तो मैंने एक्स्ट्रा टॉपिंग ऐड कर दी ऊपर से। चलें जी, स्प्रिंकल करके हमने इसको रख लेना है फ्रिज में तकरीबन थर्टी मिनट्स के लिए या वन आवर के लिए, तो कम अज़ कम रखें। नेक्स्ट रेसिपी है जी चॉकलेट Marshmallows, और ये नज़र भी बहुत आसान रेसिपी आ रही है और खाने में भी बहुत मज़े की थी। फिर रेसिपी बनाने का तरीका ये है, Marshmallows को आपने White chocolate या Black chocolate जो आप लाइक करते हैं उसमें आपने डिप करना है और स्प्रिंकल कर देना है सिंपल, और उसको आपने फ्रीज़र में रख देना है तो आपके Marshmallow bites जो हैं वो भी रेडी हो जाएंगे। नेक्स्ट है जी white oat bites. Oat bites के लिए आपको सबसे पहले ओट्स कुकीज़ चाहिए, White chocolate चाहिए और सिंपल स्प्रिंकल करने हैं आपने, ठीक है। White chocolate जो है आपने इनको हाफ हाफ डिप जो नहीं करते कुकीज़ को, ऐसे करना है, ठीक है। मैंने फुल डिप नहीं किए थे, मैंने सिर्फ इनका फ्रंट ही डिप किया था। तो ये आप पे डिपेंड करता है, अगर आप हाफ डिप कर लें तो भी ये बड़ा मज़े का एक ना स्नैक बन जाता है, एक ट्रीट हो जाती है भाई ये टेस्टी ट्रीट। तो ये आप बर्थडे पे भी बना सकते हैं। नेक्स्ट है जी Strawberry muffins. Muffins का आपको पता ही होगा, Muffins के लिए क्रीम चाहिए, Muffins चाहिए। Whipping cream को सबसे पहले मैंने बाउल में डाला है और उसको मैं विप कर लूँगी अच्छे तरीके से। और विपिंग के बाद मैंने इसमें थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी फ्लेवर जो है ना वो मैंने कलर ऐड किया है और उसके बाद आप अपनी मर्ज़ी से इसकी ना टॉपिंग कर सकते हैं, मतलब डेकोरेशन कर सकते हैं। मुझे गाइस बेकिंग नहीं आती तो इस वजह से ना मुझे जज मत करें। मैंने तो अपनी तरफ से ना भाई गुलाब बनाने की कोशिश की थी, रोज़ेज़, लेकिन ये रोज़ेज़ नहीं बने, ये कुछ और ही बन गया। बस उसके <laughs> बाद मैंने चॉकलेट चिप्स ऐड की हैं और स्प्रिंकल, और इसको भी आपने थर्टी मिनट्स के लिए रेफ्रिजरेट कर देंगे तो ये क्रीम जो है ज़रा स्टिफ हो जाती है। बहुत टेस्टी Muffins थे। नेक्स्ट है जी Oreo banana leche. Leche के लिए आपको सबसे पहले चाहिए बनाना कस्टर्ड। कस्टर्ड बनाने के बाद आपने इसमें डालना है जी स्प्रिंकल, और स्प्रिंकल के बाद आपने इसमें ऐड कर देनी है क्रीम। व्यूअर्स अपनी मर्ज़ी से आप जो चाहें इस पे बना सकते हैं क्रीम से, ठीक है। तो मुझे तो इतनी कोई आती नहीं है डिज़ाइनिंग, इस वजह से बस ऐसे ही मैंने बनाया। और उसके बाद स्प्रिंकल ऐड करके ओरियो ऐड कर देना है और उसके बाद आपने इसको फ्रीज फ्रीज तो नहीं सॉरी करना है, इसको चिल्ड करना है, ठीक है। बहुत मज़े का ये डेजर्ट है और ये झटपट डेजर्ट बन जाता है। व्यूअर्स ये है मेरा सारा प्लेटर। इसको आप बर्थडे प्लेटर भी बना सकते हैं, वैलेंटाइन प्लेटर भी बना सकते हैं। मैंने तो वैलेंटाइन प्लेटर बनाया है। उम्मीद करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलती हूँ इंशाल्लाह नई वीडियो के साथ, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखें और दुआओं में याद रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।